नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब का मेरे चैनल शैला की रसोई में आज हम लोग बनाने जा रहे हैं स्वादिस्ट और बहुत ही टेस्टी माल पुआ इससे बनाना बहुत ही असान है पांच मिनट में बनने वाली ये रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आने वाली तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हमारा टेस्टी माल पुआ मैंने ले लिया है एक कप मैदा आप चाहें तो आटे का इस्तमाल भी कर सकते हैं उसके बाद मैंने ले लिया है आधा कप सूजी हमें बारिक वाली सूजी का इस्तमाल करना है मिठे पन के लिए मैंने ले लिया है आधा कप शक्कर उसके बाद हमें इसमें डालना है एक टेबल स्पून सॉफ उसके बाद हम ले लेंगे एक कप गरम दूद, गरम दूद डालने के बाद इसे अच्छे से हमको मिक्स करना है मैं आपको जैसे बता रहे हूं न बिल्कुल इसी तरीके से आप पनाएंगे तो आपके भी मालपुव बिल्कुल ही स्वादिस्ट और टेस्टी बनेंगे तो आप लोग देख सकते हैं इसे मैंने लगातार मिला लिया है मिलाते मिलाते हमारा बैटर कितना अच्छा दिख रहा है अब एक दम लंब्स फ्री बैटर हमारा तयार है इसी तरीके से हमारा बैटर रहना चाहिए मालपुवव के लिए अब हम क्या करेंगे इसे अच्छे से ढख कर रख देंगे 15 मिनिट के लिए जिससे सूजी अच्छे से फोल जाए तो 15 मिनिट बाद मैं आपको दिखाती हूँ तो देख सकते हैं कि हमारा जो सूजी है वो अच्छे तरीका से फोल चुकी है आप लोग देख सकते हैं बनाना शुरू करते हैं हमारा टेस्टी सा माल पुआ तो देखिए मैंने फॉस्ट पैट इसमें डाला है आप चाहे तो एक साथ दो तीन भी बना सकते हैं पर मैं एक ही आपको बना कर दिखा रहे हूं देखिए कितना अच्छा लग रहा है इसमें में थोड़ा थोड़ा जो पल्टे से हमें ऑईल इस पर डालते रहे इससे क्या होगा जो इसका कलर है वह बहुत ही अच्छा आएगा उपर से भी धीरे-धीरे क्या होगा पकते रहेगा तो देख सकते हैं हमारा माल पुआ देखने में ही कितना टेस्टी लग रहा है तो खाने में सुची कितना देख सकते हैं आप मेरे चैनल पे जाकर एकशीड की रेसपी भी देख सकते हैं तो देखी है हमारा सेकंड मालपुव जा वब बनकर अच्छे से तैयार हो चुका है तो मैं आपको निकालकर दिखाती हूं कि कि देखकी कितना अच्छा लगता है बिना चाशन्यक ता हमने कि बिना किसी मैन्यत, बिना किसी जनज़त के बस 5 पुमें में बढने वाली यह रेजिब़ आपको बहुत ही पसंद आने वाली है तो चलिए मैं आपको एक माल पुमार तोड़ के लिए दिखाती हूं कितना आच लग रहा है तो आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आयो तो प्लीज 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 एक जरूर करें और बने रहें मेरे चैनल पे नए नहीं और वीडियो देखने के लिए